नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science पर। आज हम आपके लिए लेकर आए 11 जुलाई 2021 से बनने वाले हरियाणा करंट अफेयर से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्री के द्वारा ऊर्जा बचत को प्रोत्साहन देने के लिए शहर और गाँव में बिजली उपभोक्ताओं के लिए डिमांड साइड मैनेजमेंट ऐसी योजना का शुभारंभ किया गया है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी रणजीत सिंह के द्वारा, बिजली मंत्री रणजीत सिंह के द्वारा ऊर्जा को, ऊर्जा की बचत के लिए शहर और गाँव में बिजली उपभोक्ताओं के लिए डिमांड साइड मैनेजमेंट एसी का शुभारंभ किया गया है। और सरकार ने और सरकार के द्वारा एक लाख से अधिक लोगों को सस्ते एसी कंडीशनर प्रदान किए जाएँगे। इसके लिए बिजली महकमे ने तीन कंपनियों के साथ समझौता किया है और ये तीन कंपनी आपकी डेक्कन, ब्लू स्टार और वोल्टास है। अगर कोई इच्छुक व्यक्ति इन एसी को लेना चाहता है तो सरकार के द्वारा web portal AC replacement scheme U H B V N dot org dot in पर आवेदन कर सकता है। यानी 24 अगस्त से पहले पहले आवेदन करने वाले व्यक्तियों को इन एसीओ पर एमआरपी पर 60% की छूट प्रदान की जाएगी। इसके अलावा सरकार ने शहर वाले व्यक्तियों को नया एसी खरीदने पर दो हज़ार रुपये की सब्सिडी भी प्रदान करेगी। अगर कोई शहरी क्षेत्र से कोई व्यक्ति पुराना एसी बदलवाना चाहता है तो सरकार शहरी क्षेत्र के व्यक्तियों को चार हज़ार रुपये की राशि प्रदान करेगी, जबकि गाँव वाले क्षेत्रों से सरकार के द्वारा नया एसी खरीदने पर चार हज़ार रुपये की सब्सिडी प्रदान की जाएगी, परंतु पुराना एसी बदलवाने पर सरकार के द्वारा गाँव वाले व्यक्तियों को आठ हज़ार रुपये की सब्सिडी प्रदान की जाएगी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य देश का कौन सा ऐसा राज्य बन गया है जहाँ राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों को खेल नर्सरियों में कोच नियुक्त किया जाएगा? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी पहला।
हरियाणा राज्य देश का पहला राज्य बन गया है जहां राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों को खेल नर्सरियों में कोच नियुक्त किया जाएगा। और हरियाणा राज्य की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को की गई थी, जो कि आपका सत्रहवां राज्य बना था। और हरियाणा के वर्तमान में सीएम मनोहर लाल जी खट्टर है और हरियाणा के वर्तमान राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय है, जो कि आपके नए राज्यपाल बनाए गए हैं। इससे पहले आपके हरियाणा के राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य जी थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा विधानसभा को पेपरलेस करने की योजना पर काम करते हुए सदन में किन के लिए अपनी बात रखने के लिए हाइड्रोलिक डेस्क तैयार किए जाएंगे? दोस्तों इसको ऑप्शन नंबर सी यानी ए व बी दोनों के। हरियाणा विधानसभा को पेपरलेस करने की योजना पर काम करते हुए सदन में मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री इनके लिए अपनी बात रखने के लिए हाइड्रोलिक डेस्क को तैयार किया जाएगा, जिससे हाइड्रोलिक डेस्क यानी इसको इच्छा के अनुसार ऊपर नीचे किया जा सकेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किन जिलों की तर्ज पर पूरे प्रदेश में मैनहोल की सफाई रोबोटिक मशीन के द्वारा कराई जाएगी? दोस्तों इसको ऑप्शन नंबर डी यानी बी और सी दोनों, यानी सिरसा और भिवानी। हरियाणा के सिरसा और भिवानी जिले की तर्ज पर पूरे प्रदेश में मैनहोल की सफाई रोबोटिक मशीन के द्वारा करवाई जाएगी और सरकार के द्वारा रोबोटिक मशीनों की खरीद की मंजूरी दी गई है। इसके अलावा सभी जिलों में sewage water danger mark alert system जैसी पायलट योजना भी शुरू की गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री के द्वारा किस जिले के लिए पानी के बिल भरने के लिए एसएमएस के माध्यम से पेपरलेस बिलिंग का शुभारंभ किया गया है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी पंचकूला जिले में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा पंचकूला जिले में पानी के बिल भरने के लिए एसएमएस के माध्यम से पेपरलेस बिलिंग का शुभारंभ किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के कितने राज्यों में 3.61 लाख गांव में ब्रॉडबैंड इंटरनेट पहुंचाने का काम शुरू किया गया है?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी 16 राज्यों में। देश के 16 राज्यों में 3.61 लाख गाँव में ब्रॉडबैंड इंटरनेट पहुँचाने का काम शुरू किया गया है। और इन राज्यों में आपके केरल, कर्नाटक, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बंगाल और इसके अलावा सात केंद्रों को भी जोड़ा गया है। और सरकार के द्वारा इसके लिए उन्नीस हज़ार इकतालीस करोड़ रुपए की राशि की मंजूरी भी दी गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य में मुख्यमंत्री शहरी स्वामित्व योजना का वेब पोर्टल कब लॉन्च किया गया है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी एक जुलाई को। हरियाणा राज्य में मुख्यमंत्री शहरी स्वामित्व योजना का वेब पोर्टल आपका एक जुलाई को लॉन्च कर दिया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार राज्य में खारे पानी की कितने लाख एकड़ भूमि पर झींगा मछली पालन को बढ़ावा देगी? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी 10 लाख एकड़ भूमि पर। हरियाणा सरकार के द्वारा राज्य में खारे पानी की 10 लाख एकड़ भूमि पर झींगा मछली पालन को बढ़ावा दिया जाएगा। कृषि मंत्री जेपी दलाल के द्वारा कहा गया है कि राज्य सरकार ने मौजूदा वित्त वर्ष में मछली पालन के लिए 1000 फार्मा विकसित करने का भी लक्ष्य रखा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के द्वारा मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान योजना को शुरू किया गया है? दोस्तों, इसको ऑप्शन नंबर सी यानी हरियाणा राज्य के द्वारा। हरियाणा राज्य के द्वारा मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान योजना की शुरुआत की गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने फार्मर्स ऐप विकसित किया है जिससे किसान घर बैठे ऐप के जरिए कृषि यंत्र को कैसे पा सकेंगे? दोस्तों, इसको ऑप्शन नंबर ए यानी किराए पर। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने फार्मर्स ऐप विकसित किया है जिससे किसान घर बैठे ऐप के जरिए कृषि यंत्र को किराए पर ले सकेंगे।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसानों की आय को दुगना करने की दिशा में हरियाणा सरकार एकीकृत बागवानी विकास मिशन के तहत प्याज की खेती के लिए अनुदान के रूप में कितनी राशि प्रति एकड़ प्रदान करेगी? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी आठ हजार रुपये की राशि। किसानों की आय दुगनी करने की दिशा में हरियाणा सरकार एकीकृत बागवानी विकास मिशन के तहत प्याज की खेती के लिए अनुदान के रूप में आठ हजार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी और इस राशि का किसान के द्वारा अनुदान आपका प्रति एकड़ आठ हजार रुपये की राशि सरकार के द्वारा प्रदान की जाएगी और किसान अधिकतम पाँच एकड़ तक इस योजना का लाभ उठा सकता है और अनुदान की राशि सीधे किसानों के खाते में प्रोवाइड कर दी जाएगी, जिसका पंजीकरण आपको मेरी फसल मेरा ब्यौरा पर पोर्टल पर कराना होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का कौन सा जिला स्पुतनिक वी वैक्सीन लगाने वाला प्रदेश का पहला जिला बन गया है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी गुरुग्राम जिला। हरियाणा का गुरुग्राम जिला स्पुतनिक वी वैक्सीन लगाने वाला प्रदेश का पहला जिला बन गया है और स्पुतनिक वी वैक्सीन आपकी रूस देश की है। गुरुग्राम जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उष्णकटिबंधीय फल उत्सव 2021 के लिए तीन दिवसीय कार्यक्रम का सीधा प्रसारण हरियाणा के किस जिले से किया जाएगा? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी कुरुक्षेत्र जिले से। उष्णकटिबंधीय फल उत्सव 2021 के लिए तीन दिवसीय कार्यक्रम का सीधा प्रसारण हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले से किया गया है। हरियाणा ने फल उत्सव 2021 को मनाने का 10 से 12 जुलाई तक फल उत्सव को मनाया जाएगा, जिसमें आपका 10 जुलाई को आम दिवस, 11 जुलाई को नाशपाती दिवस और 13 जुलाई को अमरूद दिवस के रूप में मनाया जाएगा। उत्सव के मुख्य आकर्षक प्रमुख केंद्र क्या रहेंगे आपके? प्रतिदिन ऑनलाइन सेमिनार का आयोजन किया जाएगा। प्रतिदिन फल तकनीक का फल केंद्र से सोशल मीडिया के द्वारा सीधा प्रसारण किया जाएगा। आम बागवानी और अन्य फलों की विभिन्न किस्मों की जानकारी प्रदान की जाएगी और प्रश्नोत्तरी व रंगोली प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा, जिसके मुख्य अतिथि के रूप में श्री जयप्रकाश दलाल जी आई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो आप सभी के लिए कृपया कमेंट करके ज़रूर बताना कि हरियाणा सरकार धान की जगह चारा उगाने पर या खाली रखने पर किसानों को मेरा पानी मेरी विरासत योजना के तहत कितने रुपए प्रति एकड़ प्रदान करेगी। हमारे पास और ऑप्शन है पाँच हज़ार, चार हज़ार, सात हज़ार या छः हज़ार। दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना कि हरियाणा सरकार धान की जगह चारा उगाने पर या फिर खाली रखने पर किसानों को मेरा पानी मेरी विरासत योजना के तहत कितने रुपए प्रति एकड़ राशि प्रदान की जाएगी। फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो उस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।